सो फाइनली आज की क्लास स्टार्ट करते हैं छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान की, जो आपके एग्जाम में बिल्कुल पूछा जाएंगे। चाहे आप एसएससी, व्यापम, पीएससी जितने भी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बेस्ट वीडियो लेकर आया हूं। साथ ही आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है, जो लोग हॉस्टल वार्डन की तैयारी करना चाहते हैं या फिर हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं उन छात्रों के लिए बहुत ही बेस्ट वीडियो लेकर आया हूं छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान की। जो लोग तैयारी करना चाहते हैं जल्दी से जाइएगा, वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लेटेस्ट टाइम पर लेटेस्ट वीडियो अपलोड की जाती है। बेल आइकन की घंटी को क्या करोगे, ऑल पर सेट कर लोगे, जब भी मैं ऐसे ही रिलेटेड वीडियो अपलोड करूंगा तो नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा। तो चलिए जल्दी से क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास है आपका छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान की। ये आपको डेली क्लासेस कराया जा रहा है। 20 नवंबर से प्रारंभ हुआ है हमारे यूट्यूब चैनल पर नया बैच के साथ। कंप्यूटर की क्लास शाम सात बजे, छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान की क्लास शाम साढ़े सात बजे, यानी कि दोनों class time to time upload की जा रही है। डेली क्लास करते रहिएगा, जुड़ जाइएगा। अगर आप लोगों को हॉस्टल वार्डन की तैयारी करना है या फिर एसआई भर्ती की तैयारी करना है उनके लिए, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्लासेस है छत्तीसगढ़ को लेकर, जो कि यहाँ पर बिल्कुल विगत वर्षों से प्रश्न लेकर आया हूँ, जो आपके एसएससी में, व्यापम में और पीएससी में या कई बार यानी कि बार बार एग्जाम में आया हुआ है। ऐसे प्रश्न अगर आप कर लेते हैं, समझो आपका नब्बे परसेंट तैयारी हो चुका। डेली क्लासेस करते रहिएगा। पहला क्वेश्चन आप सभी के लिए, अगस्त 1930 में इस राज्य के किस स्थान पर जंगल सत्याग्रह हुआ था? यह आपका रुद्रीनावा गांव आ जाएगा, ठीक है। चलिए 1818 से 1830 तक इस राज्य के ब्रिटिश संरक्षण काल में प्रथम सुपरिटेंडेंट यानी अधीक्षक कौन बने हैं? ऑप्शन बी आएगा, कैप्टन एडमंड जी बने हैं, ठीक है। डेली क्लासेस करते रहिएगा जो लोग हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। इसका मैं डिटेल आपको बताता हूँ। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के बाद नागपुर की जो संधि के साथ छत्तीसगढ़ अप्रत्यक्ष रूप से ब्रिटिश नियंत्रण में आ गया, जिसके तहत यहाँ पर अब ब्रिटिश अधीक्षक कैप्टन एडमंड तथा द्वितीय ब्रिटिश अधीक्षक कैप्टन एगन्यू थे, जिन्होंने 1818 में राजधानी रतनपुर के स्थान पर रायपुर को बनाया गया है, ठीक है। चलिए किस वर्ष में इस राज्य के रायपुर संयंत्र केस हुआ था? ये आपका 1942 आ जाएगा, ठीक है। 1942 में रायपुर संयंत्र केस हुआ था, किसके द्वारा? परसराम सोनी के द्वारा, ठीक है। परसराम सोनी के द्वारा हुआ था ये रायपुर केस षड्यंत्र। बिल्कुल याद करते चलिएगा, डेली क्लासेस करा रहा हूँ छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान की। जो लोग हॉस्टल वार्डन की तैयारी करने हैं तो जल्दी से जुड़ जाइएगा, ठीक है। वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज इसी सिर्फ उसी को चैनल दिखेगा जो लोग सब्सक्राइब किए हैं या फिर वीडियो को लाइक किए हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को लाइक करते जाइएगा, शेयर करते जाइएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद आएगा, देखिए मैं आप सभी को बताने वाला हूँ ये जो भारत छोड़ो आंदोलन के समय की महत्वपूर्ण घटना थी, जिसके प्रमुख नेता परसराम सोनी थे, ठीक है। यह 1942 में गठित हुआ, जिसने रायपुर संयंत्र केस कहा जाता है। उसके बाद है इस राज्य में 1920 में हुई प्रथम मजदूर आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने किया है। किसने किया है? ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने किया है, ठीक है। छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान की बिल्कुल क्लासेस कराई जा रही है, बिल्कुल फ्री क्लास, निःशुल्क आप सभी के लिए, ठीक है। चलिए इसका मैं डिटेल आपको बता रहा हूँ कि छत्तीसगढ़ में जो मिल मजदूर आंदोलन हुआ था उसके नेतृत्व करता ठाकुर प्यारेलाल सिंह है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में मिल मजदूर आंदोलन के नेतृत्वकर्ता कौन है? तो आपका ठाकुर प्यारेलाल सिंह है, जिसे प्रथम मिल आंदोलन हुआ था 1920 में। कब हुआ था? 1920 में, 36 दिन तक चला था। अगर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि छत्तीसगढ़ में मिल मजदूरों का आंदोलन का नेतृत्वकर्ता कौन है, तो आप बताइएगा कौन थे, तो आप ठाकुर प्यारेलाल सिंह थे, जिसमें प्रथम मिल मजदूर आंदोलन यानी कि 1920 में तथा 36 दिन तक चला था। अगर द्वितीय वाला पूछ लिया जाता है, द्वितीय वाला पूछ लिया जाता है, तब क्या बताइएगा पता है आपको? 1924 में। और तृतीय मजदूर आंदोलन पूछेगा तो 1937 में। इसके बाद है कि इस राज्य के कंडेल ग्राम में 1920 ईस्वी में कौन सा भारतीय सत्याग्रह की आयोजित किया गया था? नहर सत्याग्रह है, ये सत्याग्रह है, ठीक है। कौन सी भारतीय सत्याग्रह का आयोजित किया था 1920 में? तो आप बताइएगा नहर सत्याग्रह, ठीक। उसके बाद है राज्य के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किस सेवा दिया गया था? तो ए के विजयवर्गीय जी हैं। इसके बाद है राज्य के कलचुरी शासक सकल कौशल की किसने धारण की थी? पृथ्वी देव ने, ठीक है, पृथ्वी देव ने प्रथम ने, द्वितीय नहीं आएगा, पहला आएगा। किसके शासनकाल में चीनी यात्री हेनसांग स्थित सिरपुर में भेंट की थी? महाशिवगुप्त बालार्जुन के काल में, ठीक है। चीनी यात्री हेनसांग ने छत्तीसगढ़ की यात्रा की थी, सित्सुंग की यात्रा, ठीक है, इसका विवरण उसकी रचना सियुकी के में मिलता है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि मेजर एगन्यू, जो मेजर एगन्यू है, राजधानी रतनपुर में स्थानांतरित किया था, किसने? ब्रिटिश अधिकारी ने, ठीक है। उसके बाद नागपुर के भोसले प्रथम किस सेनापति ने इस राज्य के कलचुरी प्रभुत्व को लगभग समाप्त कर दिया था? ये भास्कर पंत जी हैं, जो यहाँ पर देखिए लघु जी, ये नागपुर के रघु जी हैं ये, ठीक है, लघु नहीं है रघु है, ठीक है, रघु जी प्रथम ने यानी कि सेनापति के इस राज्य के कलचुरी प्रभुत्व को लगभग समाप्त कर दिया था भास्कर पंत ने। नागपुर के भोसला राजा रघुजी भोसले के सेनापति भास्कर पंत जी हैं, इसको नोट करते जाइएगा, ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि नागपुर के भोसला राजा रघुजी भोसले के सेनापति कौन थे, तो भास्कर पंत जी बताइएगा। और 1741 में कलचुरियों का शासक रघुनाथ सिंह जी को हराकर छत्तीसगढ़ में कलचुरी की प्रभुत्व समाप्त कर दिया था।
ये बताइए कि बस्तर में 1910 में हुए प्रसिद्ध आदिवासी विद्रोह के नेता कौन थे? तो आदिवासी विद्रोह के नेता आपका गुंडाधुर थे, ठीक है, गुंडाधुर जी थे, आपके ऑप्शन सी में दिखाई दे रहा है। इसके बाद है कि ये देखिए, इसको मैं आपको डिटेल बताता हूँ। 1910 ईस्वी में भूमकाल विद्रोह के नेता गुंडाधुर थे, ठीक है, कौन थे? गुंडा, जिसका प्रतीक चिर लाल मिर्च व अटहनी थे, जिसके प्रमुख कारण बैजंडा पांडा दीवान बनना था, ठीक है। इसके बाद इस राज्य के ब्रिटिश सेना के सिपाही अपने अधिकारी सिडवेल की हत्या की थी। सिडवेल की हत्या किसने की थी? आपका हनुमान सिंह आ जाएगा, ठीक है, हनुमान सिंह। इसके बाद है जे ए आर एस राष्ट्रीय भावना विकसित करने हेतु उस राज्य के राजनांदगांव में उन्नीस नौ में कौन से संगठित स्थापित किया गया था? आप कमेंट में बताइएगा इसका आंसर क्या आएगा। किसके नाम पर इस राज्य में अहिंसा और गौ रक्षक सम्मान के लिए किया था? यति यतन लाल सिंह, ठीक है, यति यतन लाल सिंह होंगे। इसके बाद है दिसंबर 1920 में महात्मा गांधी को इस राज्य में प्रथम प्रवास के लाने के श्रेय पंडित सुंदरलाल शर्मा को दिया जाता है, ऑप्शन भी हो जाएगा। बस्तर क्षेत्र यानी कि 1824-25 में मराठों के विरुद्ध कौन सा आदिवासी विद्रोह हुआ था? परलकोट विद्रोह हुआ था। इस राज्य के बस्तर क्षेत्र में 1824-25 में मराठों के विरुद्ध कौन सा विद्रोह हुआ था? परलकोट का विद्रोह हुआ था, ठीक है। चलिए अब इसका मैं आपको पूरा डिटेल बता रहा हूँ। 1824-25 में अवधि में अबूझमाड़ क्षेत्र में गेंद सिंह के नेतृत्व में परलकोट विद्रोह हुआ, जो कि अंग्रेजों और महाराजों के प्रति असंतोष के कारण था। इसका प्रतीक चिन्ह धावड़ा वृक्ष की टहनी थी। इसमें दमन कैप्टन पे और द्वारा किया गया था, ठीक है। गेंद सिंह को फांसी दी गई है। 20 जनवरी 1825 को गेंद सिंह को फांसी दी गई। इसको नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में कभी भी पूछ सकता है। चलिए आप बताइएगा 1818 तक यानी सत्रह सौ सत्तासी से लेकर 1818 तक मराठा शासन में इस राज्य की कौन सी प्रशासनिक विद्यमान थी? आपका सूबा, सूबा शासन है, सूबा व्यवस्था, ठीक है। चलिए इसके बाद है मैं आपको डिटेल इसका भी बता देता हूँ। व्यंकोजी भोसले ने छत्तीसगढ़ में सूबा प्रथा की शुरुआत की थी। किसने? सूबा प्रथा की शुरुआत की गई थी, जिसकी अवधि सत्रह सौ सत्तासी लेकर अठारह सौ ईस्वी चला था, जिसके प्रथम सूबेदार महिपत राव दिनकर जी थे और अंतिम सूबेदार यादव राव दिवाकर जी थे। अगर पूछ लिया जाए छत्तीसगढ़ के प्रथम सूबेदार कौन है तो महिपत राव दिनकर जी हैं, ठीक है। कौन है? महिपत राव दिनकर जी हैं। छत्तीसगढ़ के प्रथम सूबेदार कौन है? जल्दी से कमेंट करें, महिपत राव दिनकर, वेरी गुड, सभी लोगों का आंसर आ ही चुका है। इसके बाद अंतिम सूबेदार पूछा गया तो यादव राव दिवाकर।
चलिए, इस राज्य के किस स्थान पर यानी कि 1900 ईस्वी में प्रथम समाचार पत्र छत्तीसगढ़ मित्र प्रकाशित हुआ? तो पेंड्रा में। इसको नोट कीजिएगा, पेंड्रा जो है प्रथम समाचार पत्र छत्तीसगढ़ मित्र प्रकाशित किया गया था। ठीक है, इसके छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता का जनक कौन है? तो आप बताइएगा कौन है? माधवराव सप्रे जी हैं। छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता के जनक कौन है? माधवराव सप्रे जी हैं। ठीक है, छत्तीसगढ़ में पत्रकारिता के जनक माधवराव सप्रे जी हैं। चलिए क्वेश्चन देखते हैं इंग्लिश से। Who is creating this mess? If the voice the is changed the sentence will be. इसका आंसर क्या होगा? जल्दी से कमेंट करें। Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। ये कल का क्लासेस करेंगे इंग्लिश के क्लासेस। ठीक है, कल हम इंग्लिश के क्लासेस करेंगे जो आपके हॉस्टल वार्डन में आया।